मीडिया में भी सुर्खियां बनी हुई थी कि कोई बड़े एक्टर का बेटा जो है वो गिरफ्तार होगा। आखिरकार शाहरुख खान के बेटे की गिरफ्तारी एनसीबी द्वारा दिखाई जाती है और लगातार जो है गिरफ्तारी चल रही है, हिंदू मुस्लिम की पोलराइजेशन की जा रही है।
भाजपा सरकार का मेन टारगेट है हिंदू मुस्लिम कराना।
हमारे साथ में इतना अन्याय हो रहा है कि मौलाना कलीम सिद्दीकी को उठा लिया गया। जिस तरीके से एक चोर को उठा लिया जाता है, हमारे अंदर भी खून है, हमारा भी खोलता होगा खून।
जो 6 महीने से साल भर से वहाँ पे बैठे हैं कि ये नकली हैं, वे खुद नकली हैं। कई दफ़े कहा कि मैं तो अपना थैला उठाऊंगा और चला जाऊंगा, मैं तो तुम्हारा चौकीदार हूँ। ये नकली हैं। अरे असली तुम हो, अपना दिखाओ आइडेंटिटी कार्ड, असली का नकली का क्या पहचान है। अब एक चौकीदार से हमारे से, उसकी देश की रखवाली नहीं हो रही। उन मामा में कितने आदमी मरवा दिए, पाकिस्तान से वो आ गई 300 टन क्विंटल मैगजीन आ गई, तुम कहीं की रखवाली कर रहे, इस देश का नाश करके डाल दिया।
बीजेपी डर रही है किसानों से, किसानों पे जुल्म कर रही। 10 महीने हो गए किसानों को वहां बैठे हुए, कोई सुना है आज लोग?
मुजफ्फरनगर की सरजमी पर इस वक्त मैं मौजूद हूं और 2022 का चुनाव करीब है, साथ ही साथ महापंचायत लगातार हो रही है। आज भारतीय किसान यूनियन तोमर की महापंचायत मुजफ्फरनगर में हो रही है और किसान भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे और 2022 के चुनाव में कैसे हिंदू मुस्लिम बनाया जा रहा है इसके बारे में भी बात की जाएगी, क्योंकि कल देश के प्रधानमंत्री ने संबोधित किया है देश की जनता को और साफ तौर पर कहा जो किसान बैठे हैं वो भांड किसान हैं, वो लोग जो हैं किसान के बारे में नहीं जानते हैं, खेती के बारे में नहीं जानते हैं, किसान राजनीति कर रहे हैं।
जो मोदी जी ने कल बात कही कि किसान राजनीति कर रहा, किसान को राजनीति करने लायक कहीं छोड़ा है क्या? किसान के पास छोड़ा क्या? 5 साल में मात्र 25 रुपए बढ़ाए, वो भी अब जब इलेक्शन आ गए क्यों हमें वोट दे दे। पर किसान इतना बेवकूफ नहीं है कि 25 रुपए के लालच में आकर अपनी वोट दे देगा। तो सरकार को कड़ी चेतावनी है किसान की, कड़ी, कि जितनी भी एक सरकार की गुंडागर्दी है यह चल रही भाई। देखो बिजली में किसान मजदूर कितना तृप्त है। एक मजदूर का बिल हजार हजार रुपए कहां से दे पाओगा भाई? वो 300 रुपए वो मजदूरी कर रहा है रोज की, उसमें उसे अपना घर भी चलाना, सारा काम करना, बच्चे पढ़ाने, और उसे बिल देना पड़ रहा है 1000 रुपए। यो कहीं का न्याय नहीं है।
ये कहीं का न्याय नहीं है, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री का साफ तौर पर ये कहना है चाहे कितने किसान सड़कों पर बैठ जाएं उनकी छवि पर असर पड़ने वाला नहीं है। वो 2022 भी जीतेंगे और 24 भी।
भाई वो दिल का बहम है और निकल जाएगा। हम तो ये कह रहे दिल का बहम है और निकल जाएगा, और जल्दी निकल जाएगा, पता चल जाएगा अभी क्या होगा क्या नहीं।
क्योंकि किसान जब से सड़कों पर उतरे हैं तब से भाजपा की चुले जो हैं हिली हैं और हिंदू मुस्लिम की राजनीति भी तेज हो गई है, क्योंकि हाल ही में मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब की गिरफ्तारी हुई है, उसे किस तरीके से देखते हैं आप?
जी हिंदू मुस्लिम भाई भाई भाई, हमारा संगठन जो है किसान यूनियन तोमर 36 बिरादरी का संगठन है। इसमें सभी का मान सम्मान है। जिसके सिर पर टोपी है वो हमारा भाई है। इसमें कोई जात नहीं, बिरादरी नहीं, कुछ नहीं। जो जिसके सिर पर टोपी है वो हमारा भाई है। 36 बिरादरी का हमारा संगठन है भारतीय किसान यूनियन तोमर। हमारे संगठन के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चौधरी संजीव तोमर जी हैं, वो बहुत बेहतरीन व्यक्ति हैं। और जितना भी आजकल देख रहे हैं आप, काम बहुत बहुत बढ़िया चल रहा है। जिला अध्यक्ष हमारे अखिलेश चौधरी जी हैं, उनके नेतृत्व में आज ये पंचायत हो रही। और आप देख रहे कितनी तादाद में भीड़ आई हुई है, कितनी तादाद में। और ये अभी सरकार तक तो बात पहुंचेगी, कितनी तादाद में भीड़ आई हुई है और लोगों का क्या नजरिया है।
लोगों का क्या नजरिया है? क्योंकि 2022 का चुनाव जो है वो करीब आ चुका है। कल से मीडिया में भी सुर्खियां बनी हुई थी कि कोई बड़े एक्टर का बेटा जो है वो गिरफ्तार होगा। आखिरकार शाहरुख खान के बेटे की गिरफ्तारी एनसीबी द्वारा दिखाई जाती है और लगातार जो है गिरफ्तारी चल रही है, हिंदू मुस्लिम की पोलराइजेशन की जा रही है। कैसे देखते हैं, पहले मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब, फिर उसके बाद आईएएस इफ्तिखारुद्दीन के ऊपर सवाल उठा दिए गए।
पहले तो मैं आपका चैनल का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और मैं अपने बारे में बता दूं आपको कि मैं जिला भारतीय किसान यूनियन तोमर जिला महामंत्री आस मोहम्मद त्यागी मेरा नाम है। जो ये प्रोपेगेंडा इन लोगों का चल रहा है ना, तो ये बहुत गलत रवैया है इन लोगों का। इन्होंने पूरा पूरा प्रोपेगेंडा 2022 के इलेक्शन के ऊपर उठाया है और मुसलमानों को इन्होंने टारगेट बनाया है। और 2013 का जो झगड़ा मुसलमानों का यहाँ मुसलमान और हिंदुओं का हुआ था, उसी टारगेट को लेके ये चले हुए हैं। और इनकी राजनीति ये बिल्कुल फेल हो चुकी है। यहाँ का सीएम जो है वो बिल्कुल फेल हो चुका है और हमारा जो प्रधानमंत्री है वो बिल्कुल फेल हो चुका है। ये बिल्कुल भी अब हम इससे बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम मुसलमानों की और हिंदुओं की जो ये सोच रहे हैं, इनकी जो साजिश चली हुई है, हम उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। और ये हमारा जो संगठन है इसी चीज़ का गवाह है कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस संगठन के अंदर कि 36 बिरादरी के लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे और सब मुसलमान, हिंदू, दलित समाज के, सिख समाज के सभी लोग यहाँ पर मौजूद हैं और इनको 2022 के अंदर इस चीज़ का मजा चखा देंगे। ये भारतीय किसान यूनियन तोमर की तरफ से ऐलान है।
ये भारतीय किसान यूनियन तोमर की तरफ से ऐलान है, क्योंकि जब 36 संगठन के लोग एक साथ एक जगह आ रहे हैं तो भाजपा सरकार जो है खुल करके हिंदू मुस्लिम की जो पॉलिटिक्स है वो भी खेलती हुई दिखाई दे रही है। मैं फिर से घूम करके आऊंगा, जो लगातार गिरफ्तारियां हो रही हैं उसके बारे में क्या कहेंगे और क्या कर रही है भारतीय किसान यूनियन तोमर उसके लिए?
भारतीय किसान यूनियन तोमर ये कर रही है कि हमारे जिला अध्यक्ष जी और जो हमारे संगठन के अध्यक्ष जी हैं संजीव तोमर जी, उनसे भी हमारी बातचीत हो रही है, तो वो पूरा पूरा सहयोग दे रहे हैं। और सबसे पहले तो मैं इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को ये कहूँगा कि इसमें जो हमारे उलमाए हैं उन लोगों को सबसे पहले सामने आना चाहिए, नहीं तो इसी तरीके से गिरफ्तारी होती रहेगी और इसी तरीके से ये मुसलमान कटते रहेंगे और इसी तरीके से बर्बाद होते रहेंगे, क्योंकि इन्होंने अपना कदम आगे नहीं उठाया है। और मुसलमान जो जब तक अपना कदम आगे नहीं उठाएगा जब तक कामयाबी नहीं मिलेगी। मुसलमानों ने अब से पहले भी कदम आगे उठाए हैं तब जाकर के कामयाबी मिली है। और यही आज की डेट में हमारे साथ में हो रहा है। हमारे साथ में इतना अन्याय हो रहा है कि मौलाना कलीम सिद्दीकी को उठा लिया गया, जिस तरीके से एक चोर को उठा लिया जाता है, हमारे अंदर भी खून है, हमारा भी खोलता होगा खून। और इन लोगों ने इस तरीके से एटीएस वालों ने 4.5 से क्या गवर्नमेंट क्या कर रही थी, 4.5 साल पहले भी उठा सकती थी मौलाना कलीम सिद्दीकी को, मगर इन्होंने नहीं उठाया। आज प्रोपेगेंडा इनका 2022 के लिए चल रहा है और कोई प्रोपेगेंडा नहीं है। हम हिंदू मुस्लिम, हमारा ये संगठन पूरा साथ एक साथ में रह करके सबको इनको बता देगा कि योगी सरकार क्या चीज़ है। योगी सरकार को यहाँ से ख़त्म करके मान के रहेंगे, हमारा संगठन ये ऐलान कर रहा है।
पर लगातार ये देखा जा रहा है, ये ऐलान तो कर दिया जा रहा है, सीएम योगी आदित्यनाथ डंके की चोट पर कह रहे हैं कि वो चुनाव जीत रहे हैं और मोदी जी भी ये ऐलान कर रहे हैं ये जो किसान बैठे हुए हैं ये नकली किसान हैं, उनसे इनकी छवि पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है।
देखिए, मैं इस बात को कहता हूँ, योगी आदित्यनाथ जी का जो पैरोगंडा है उसका साफ साफ ये है कि हिंदू मुस्लिम फिसाद हो जाए, इसी आधार पर वो चुनाव जीतते हैं। भाजपा सरकार का मेन टारगेट है हिंदू मुस्लिम कराना। 2013 में दंगा हुआ, हिंदू मुस्लिम हुआ, मतलब हम लोगों को भिड़ा दिए, उनका मामला बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। अब की बार ऐसा नहीं होगा, जो मतलब जो है 2013 का मामला नहीं बनेगा। अब की बार चुनाव होगा और चुनाव में निश्चित बीजेपी की हार होगी। और ये हमारा किसान संगठन है ना, इसमें मतलब कोई भी जात पात भेद का कोई मामला नहीं है। अच्छा जी, मतलब हमारे तोमर जी अध्यक्ष जी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, ये इतने अच्छे हुए हैं, कोई भेदभाव नहीं रखते, तो इसलिए बीजेपी को डर लग रहा है इनसे। बीजेपी डर रही है किसानों से, किसानों पे जुल्म कर रही, 10 महीने हो गए किसानों को वहां बैठे हुए, कोई सुना है आज लोग। देखिए अब तेल के रेट क्या है, पेट्रोल के रेट जो है 100 रुपए को पार कर रहे जी, ठीक है। अच्छा, डीजल के रेट भी है ये। गैस सिलेंडर हमें 450 रुपए में मिलता था, उसमें हमें सब्सिडी दे दी इन्होंने, ठीक है। अब सब्सिडी हमारी खत्म कर दी, ठीक है। सब्सिडी खत्म करने पे हमें सिलेंडर मिल रहा है 1000 रुपए का। क्या करेगा किसान? सरसों का तेल है, 100 रुपए 90 रुपए खरीदते थे, 200-250 रुपए में तेल खरीद रहे हैं, 300 रुपए की मजदूरी है। गन्ने पर कितने पैसे बढ़े? 25 रुपए बढ़े 5 साल में, ठीक है। 5 साल में यानी कि 5 रुपए प्रति सालाना गवर्नमेंट ने हमें पैसे बढ़ाए। और तेल पे कितने बढ़े इन पे इसमें इस टाइम में कितना पैसा बढ़ा तेल पे? तेल पूरा डबल कीमत पे हो गया, ठीक है। तो ये सरकार झूठ बोलती है, ये चुनाव जो लड़ती है धर्म उस पे लड़ती है, हिंदू मुस्लिम का फिसाद कराना चाहती है हर जगह, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। कलीमुल्लाह मौलाना सिद्दीकी साहब को गिरफ्तारी ली इन्होंने, मतलब ऐसे उठा लिया कि जैसे बहुत बड़े हिस्ट्री। अब मानने की बात है, कुछ लोग RSS के हैं, वे मुसलमान को पकड़ते हैं, बोलते हैं कि जय माता उसकी बोलो, है जी, जय श्री राम बोलो। जय श्री राम बोलने से वो हिंदू हो गया क्या, बताइए? अजय 1% वो वहां पे मजमे में घिर के बोल देता है, भाई RSS के 10-20 लोग हैं, उसमें घिर के बोल दिया उसने कि जय श्री राम, वो मुसलमान से हिंदू हो गया क्या, बताइए, है जी। अच्छा, मौलाना सिद्दीकी साहब पे आरोप है कि ये धर्म परिवर्तन कराते थे, ठीक है भाई। मौलाना सिद्दीकी साहब धर्म परिवर्तन करा रहे थे, उनकी गिरफ्तारी अब से 6 महीने पहले भी कर सकते थे, 1 साल पहले भी कर सकते, क्योंकि सर पे चुनाव है, चुनाव में मतलब 6 महीने बाकी हैं और इनके मतलब पैर हिल रहे हैं कि चुनाव हिंदू मुस्लिम पे आके जीत सकते हैं, संप्रदाय पे ही बीजेपी चुनाव जीत सकती है, और नहीं तो इससे पहले चुनाव में कोई बीजेपी की जीत नहीं है, क्योंकि मुसलमान भी मजदूर भी, मुसलमान को तो टारगेट बनाती है, नाम लेती है ये, लेकिन जो गरीब आदमी है उसका क्या होगा? गरीब आदमी हिंदू नहीं है, हिंदू भी तो है गरीब आदमी। जब गरीब आदमी, मानने की बात है, 250 रुपए सरसों का तेल खरीदेगा, 300 रुपए की मजदूरी लाएगा, तो क्या मिलेगा उसे, है जी? एक दिन में एक मजदूरी में एक तेल खरीद सकता है वो, 10 दिन का तेल, 1 किलो तेल 10 दिन चलता है गरीब आदमी के। अब ये तो बीजेपी की सरकार है, तो संप्रदाय कराना चाहिए, इसमें इसका फायदा होता है, तो इसलिए हम जो है कहते हैं इंशाअल्लाह इस बार सांप्रदायिक दंगा नहीं होगा,
इस बार सांप्रदायिक दंगा नहीं होगा। मेरे साथ युवा भी मौजूद हैं, क्योंकि लगातार जो सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, देश के प्रधानमंत्री जो हैं, किसान सड़कों पर हैं, किसानों को नकली बताने पर लगी हुई है और युवा सड़कों पर उतर रहे हैं तो जेल की सलाखों के पीछे डाल दिए जाते हैं।
नहीं होगा।
कैसे देख रहे हैं इन चीजों को, क्योंकि अब भारत के जो मुस्लिम दिग्गज हैं उन्हें टारगेट करने पर उतारू हो गई है सरकार, जिससे हिंदू मुस्लिम की राजनीति की जा सके। 2022 में क्या भाजपा का यह फॉर्मूला कामयाब हो पाएगा?
पहले तो मैं अपने बारे में बता दूं आपको, किसान यूनियन तोमर युवा जिला उपाध्यक्ष एहसान बालियान नाम है मेरा। देखो ऐसा है, भाजपा का तो यही काम है हिंदू मुस्लिम वाला ही। पहले राम मंदिर वाला था, जब राम मंदिर बन गया तब हिंदू मुस्लिम वाला काम है।
अच्छा जी, और भारतीय किसान यूनियन तोमर जो है यो 36 बिरादरी का संगठन है, इसमें कोई सांप्रदायिक झगड़ा कभी ना तो इस उत्तर प्रदेश में होया और न कभी फिर से होगा। और जिन किसानों को ये आतंकवादी बता रहे ना, उन किसानों का सबका आधार कार्ड लेकर देख लो भाई, किसके नाम जमीन है, कौन आतंकवादी है, कौन सही है, कौन गलत है, पता लग जाएगा। नो झुट्टे फॉर्मेलिटी, झुट्टे मारने से, झुट्टे गोले फेंकने से नो भी कुछ हो रहा है। लपेट रहे हम भी, ये फेंको जाओ हम लपेट तो जाएंगे, उठे तो नहीं बनता है। 10 महीने हो लिए, मैं भी बात करने को तैयार नहीं, हम भी बात करने को तैयार नहीं। 10 महीने नहीं 10 साल भी हो जाएगा ना, लेकिन बीजेपी को जड़ से उखाड़नी, इस सरकार को लानी नहीं हमें। ठीक, हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर जो राजनीति करती है ना, उस राजनीति से देश का नुकसान होगा, देश के युवा का नुकसान होगा। आज हम लोग हैं, हम देश के युवा हैं, जब तक हमें नौकरी नहीं मिलने की, रोजगार नहीं मिलने का, तो हम कर क्या लेंगे, क्या खा लगे, क्या कमा लगे, कहीं में पढ़ लगे, आप ये बताओ। जब नौकरी मिलेगी जब तो कुछ कर पाओगे। हमें नौकरी तो नौकरी, 100 रुपये देने को तैयार नहीं कोई रोज के। क्यों जी, इतनी बुरी हालत कर दी इन्होंने हमारी, 100 रुपये देने को तैयार नहीं। हम तो बीजेपी सरकार को हरावेंगे, हरावेंगे, हरावेंगे। और जो नकली किसान है ना, उनके आधार कार्ड ले लो, ये 10-20 बीघे हर किसी पे मिलेगी, नकली कोई नहीं बैठा वहां।
बहुत अच्छे
आतंकवादी आगे बनता है, पाकिस्तान था आतंकवादी आगे इस तरह गए वहां बॉर्डर पे।
परेशानी बैठे हैं।
सब सारे जितने बैठे सारे किसान भाई है, सबकी समस्या देश के प्रधानमंत्री को सुननी चाहिए। अच्छी बात नहीं है, पूरा देश चला रहे हैं, हमें शर्मनाक की चीज है। आज मैं खुद मतलब इतने बड़े आदमी को, देश के प्रधानमंत्री को मैं कुछ कह रहा हूँ तो कुछ सोच समझ के कह रहा होगा। अगर अच्छा देश चलाते तो मैं अच्छा ही बोलता।
अच्छा देश चलाते तो अच्छा ही बोलते, क्योंकि मैं आपसे सवाल लेना चाहूंगा, क्योंकि लगातार जो है ये देखा जा रहा है कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति के लिए मुस्लिम जो बड़े नाम हैं, दिग्गज नाम है, उन्हें टारगेट किया जा रहा है। लगातार गिरफ्तारी दिखाई जा रही है। 4 साल से सरकार क्या कर रही थी, अब जैसे ही यूपी में चुनाव आए हैं, मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब की गिरफ्तारी हो रही है, आईएएस इफ्तिखारुद्दीन के ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं, कल ही बड़े एक्टर शाहरुख खान के बेटे की भी गिरफ्तारी दिखा दी गई है। कैसे देख रहे हैं, ये भाजपा का एक प्रोपागेंडा है ताकि मुस्लिमों में खौफ पैदा किया जा सके?
आपके माध्यम चैनल से एक बात कहना चाहता हूँ, जो मौलाना कलीम को अब से 4 साल पहले भी उठा सकते थे लोग, 6 महीने पहले भी उठा सकते थे, अब से 5-10 साल पहले भी उठा सकते थे, जब पहले सरकार रही, राजनाथ सिंह जी मुख्यमंत्री रहे यूपी के, राजनाथ सिंह भाजपा के मुख्यमंत्री रहे यूपी के, जब उठा सकते थे मौलाना कलीम को। तो इन्हें कहते यही टारगेट है, हिंदू मुस्लिम हो और हमारी सरकार बने।
हिंदू मुस्लिम हो और इनकी सरकार बने। किसान यूनियन तोमर के और भी लोग मेरे साथ मौजूद हैं, क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ और देश के प्रधानमंत्री का ये कहना है कि जो किसान बैठे हैं वो नकली किसान हैं। और कल ही एक इंटरव्यू देश के प्रधानमंत्री ने दिया, किसानों को भोंडा प्रदर्शनकारी करार दिया है। कैसे देखते हैं देश के प्रधानमंत्री ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किसानों के लिए करते हैं? तो
मैं <clears throat> भारतीय किसान यूनियन तोमर का नगर अध्यक्ष जानसठ।
जो वे कह रहे हैं हमारे भाइयों को, जो 6 महीने से साल भर से वहाँ पे बैठे हैं कि ये नकली हैं, वे खुद नकली हैं। और हमारी जनता प्रधानमंत्री जी को नहीं समझ रही। प्रधानमंत्री जी ने कई दफ़े कहा कि मैं तो अपना थैला उठाऊंगा और चला जाऊंगा, मैं तो तुम्हारा चौकीदार हूँ। कहा चौकीदार हूँ। अगर हम नहीं समझ पा रहे कि चौकीदार हैं, सारे देश का नाश कर दिया, वो तो चला जाएगा, और जनता नहीं समझ पा रही। योगी कहते हैं कि ये नकली हैं, अरे असली तुम हो, अपना दिखाओ आइडेंटिटी कार्ड, असली का नकली का क्या पहचान है, कितना आदमी जुड़ा हुआ है। अगर ये लोग बेवकूफ़ होते हैं गर्मी में कैसे आएंगे? वो कह रहे हैं कि असली है नकली है। जब एक चौकीदार से हमारे उसकी देश की रखवाली नहीं हो रही, पुलवामा में कितने आदमी मरवा दिए, पाकिस्तान से वो आ गई 300 टन क्विंटल मैगजीन आ गई, तुम कहीं की रखवाली कर रहे? यहाँ ये गांव के लोग खड़े हैं, जरा हमारे आगे कोई एक पटका नहीं पटका दिए, पटका देगा कोई, एक लठ मार देगा। सारे काम करा रहा है इलेक्शन जीतने के लिए, राजनीति के लिए, इस देश का नाश करके डाल दिया। अभी हमारी समझ में नहीं आ रही, समझ में आएगी, देर से आएगी, दुरुस्त आएगी, लेकिन समझ में आने लगी इसकी बात तो।
मैं एक आखिरी सवाल भी आपसे लेना चाहूँगा, क्योंकि जैसे ही 2022 के चुनाव करीब आए हैं तो गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं। जबरन धर्मांतरण का आरोप लगा करके मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को जेल में डाल दिया गया। IAS Iftikharuddin के ऊपर यही आरोप लगाए गए। उत्तर प्रदेश में उन्होंने देश की सेवा की, प्रदेश की सेवा की और उनके ऊपर ये आरोप। लगातार बड़े बड़े जो मुस्लिम नाम हैं उन्हें टारगेट किया जा रहा है। कैसे देखते हैं, क्या भाजपा अपनी जो मुस्लिमों को डराने की राजनीति है उसमें कभी कामयाब हो पाएगी?
ये मुसलमान होना जुल्म है, कैसे हैं कि ये मुसलमान पे ही बड़े बड़े हमारे मौलाना ठा रहे, मौलाना कलीम ठा लिया, इसलिए ठा लिया कि ये मुसलमान भड़क जाएं, दंगा करें, जेल भेज कर अपना इलेक्शन जीत लें। मुसलमान की खामोशी को ये बुज़दिली ना समझें। ये खामोशी क्यों है, क्या है, सन 2022 में बता देंगे कि ये खामोशी हमारी क्यों है। जेल चले गए हमारे मौलाना बेदाग हैं, बेसक वो भेज जाएगी एकदम कोर्ट भी, कोर्ट पे भी हमें उस पर फैसले पर उसके यकीन है। ऐसे ही हमारे मौलाना मदनी पे, उस पर मरकज वालों पे भी कितना आरोप लगा, कोरोना मुसलमानों ने कर दिया, कोरोना मुसलमानों ने कर दिया, कहाँ आया मुसलमानों ने? हमारी सरकार को सुप्रीम कोर्ट फरकार लगा रही है, इनको तुम्हारी मीडिया को भी लगा रही है, जनता को भी लगा रही है। तुम सच बात दिखाते नहीं, आधी दिखाते हो आधी नहीं दिखाते हो, क्या उनसे तुम दबे हुए हो क्या?
तो ये जो दर्द है, जो गोदी मीडिया का दर्द है, आपको बता दें कि हम लोग सोशल मीडिया से हैं। गोदी मीडिया का ये आरोप है कि वो लगातार आपकी खबरों को नहीं दिखाती है और गलत तरीके से पेश करती है। तो जनता जो है यहाँ पर मौजूद है।